हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप सबको कुछ इस टाइप के फ़ोटो को कुछ इस टाइप में एडिट करना सिखाऊंगा। एंड गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स में समझाऊंगा कैसे आप सब भी कुछ इस टाइप के पिक्चर को कुछ इस टाइप में एडिट कर सकते हैं। एंड गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स में समझाऊंगा। सो आप सब वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। एंड गाइस, उससे पहले अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ज़रूर से ऑन कर लीजिएगा। सो सबसे पहले गाइज, जो भी आपका नॉर्मल पिक्चर है उसको गाइज आपको यहाँ से जस्ट आपको यहाँ से स्नैपसीड एप्लीकेशन में अपने पिक्चर को शेयर कर लेनी है। सो जस्ट गाइज, ये रहा हमारा स्नैपसीड एप्लीकेशन एंड मैं यहाँ से अपने पिक्चर को स्नैपसीड में ओपन कर लूँगा। सो सबसे पहले गाइज आपको स्नैपसीड में ओपन करने के बाद गाइज आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ पे गाइज आपको बहुत सारा ऑप्शंस दिखेगा। सो जस्ट गाइज, सबसे पहले आपको यहाँ से ट्यून इमेज पे आपको क्लिक करनी है एंड जस्ट आपको ऊपर नीचे स्क्रॉल करनी है। एंड ऊपर नीचे स्क्रॉल करने पे आपको बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा। सो आपको यहाँ से एम्बियंस का बटन दिखेगा। जस्ट एम्बियंस पे आपको सेलेक्ट करके एंड इसको दाहिने के साइड में आपको इंक्रीज़ करनी है। एंड जैसे ही इंक्रीज़ कीजिएगा आप देख सकते हैं आपके पिक्चर में जहाँ भी शैडो है या जहाँ भी काला है वो पार्ट यहाँ से वाइट हो जा रहा है। तो लगभग इसे आपको 50 के आसपास आपको इंक्रीज़ करनी है एंड आपको नीचे से डन कर लेनी है। एंड कुछ इतना करने के बाद गाइज फिर से आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज इस बार आपको यहाँ से जस्ट हीलिंग वाले टूल पे आपको क्लिक करनी है। एंड गाइज हीलिंग वाले टूल पे क्लिक करने के बाद आपके फेस में जहाँ भी जो है गड्ढा वगैरह या बड़ा पिंपल वगैरह है आपको वहाँ पे जस्ट कुछ इस टाइप से आपको टैप करनी है। एंड उसके बाद गाइज वो पिंपल वहाँ से खुद ही गायब हो जाएगा। तो अगर आपके फेस में कुछ इस टाइप का बड़ा बड़ा पिंपल है तो आपको कुछ इस टाइप से हीलिंग वाले टूल के मदद से आपको रिमूव कर लेनी है। एंड इतना करने के बाद आपको नीचे से डन करनी है। एंड डन करने के बाद गाइज फिर से आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड इस बार गाइज आपको यहाँ से सिलेक्टिव वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड आपका स्किन का जो भी पार्ट आपका यहाँ से ब्लैक है जस्ट आपको कुछ इस टाइप से आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। एंड यहाँ से गाइज जस्ट आपको ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर देनी है, आपको जितना ज़रूरत पड़े या आपको लगे जहाँ पे आ, मतलब ब्लैक है जो भी पार्ट आपका फेस का, सो जस्ट उसको आपको कुछ इस टाइप से सिलेक्टिव टूल से सेलेक्ट करनी है। एंड यहाँ से आपको ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर लेनी है। सो चलिए गाइज मैं यहाँ से यहाँ से गर्दन पे भी थोड़ा सा डार्क लग रहा, सो मैं उसका भी यहाँ से ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर देता हूँ। आप सब भी अपने अनुसार जितना आपको चाहिए उतना आप सब यहाँ से फेस वगैरह को वाइट कर लीजिएगा। सो चलिए मैं एक बार और यहाँ से सिलेक्ट करके एंड ब्राइटनेस को थोड़ा और इंक्रीज़ करके एंड नीचे से डन कर लूँगा। सो कुछ इतने स्टेप गाइज आपको स्नैपचैट एप्लीकेशन में करनी है। आप सब यहाँ से देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से शेयर वाले बटन पे क्लिक करनी है।
एंड शेयर वाले बटन पे क्लिक करने के बाद गाइज जस्ट ये वाले पिक्चर को आपको लाइटरूम एप्लीकेशन में शेयर करनी है। एंड उसके बाद गाइज आपको लाइटरूम एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी है। सो ऑल फोटोज़ में आपका पिक्चर यहाँ से आ जाएगा। सो जस्ट इसे आपको ओपन कर लेनी है। एंड ओपन करने के बाद गाइज सबसे पहले आपको यहाँ से लाइट एडजस्टमेंट करनी होगी। सो आपको यहाँ से लाइट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज आपको कॉन्ट्रास्ट को आपको टेन परसेंट ऐड करनी है। एंड जो हाईलाइट्स है इसे आपको पिक्चर के हिसाब से इंक्रीज या डिक्रीज करनी है। फिलहाल मैं इसको ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज कर लूँगा। एंड जो शैडो है इसे भी आपको पिक्चर के हिसाब से कम या ज़्यादा रखनी है। सो मैं इसको फोर्टी के आसपास जो है शैडो को भी इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड मैं ब्लैक को यहाँ से टेन परसेंट डाउन कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद गाइज आपको यहाँ से मिक्स टूल में चले जाना है। एंड मिक्स टूल में जाने के बाद सबसे पहले आपको फेस का कलर सिलेक्ट करनी है जो ऑरेंज होता है, जो यहाँ पे सेकेंड नंबर पे ऑरेंज है, जस्ट इसको आपको सिलेक्ट करनी है। एंड आपको यहाँ से लुमिनेंस को इंक्रीज़ करनी है, आपको जितना भी Face White चाहिए अपने अनुसार। सो मैं कुछ फोर्टी के आसपास इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड सैचुरेशन को हल्का आप डाउन कर सकते हैं अपने मुताबिक। सो मैं कुछ इतना कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद जो भी आप बैकग्राउंड का कलर रखना चाहते हैं वो आप अपने अनुसार रख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से अपने बैकग्राउंड को डार्क करूँगा तो डार्क करने के लिए गाइस यहाँ से येलो का मैं सैचुरेशन को माइनस हंड्रेड कर लूँगा। एंड ग्रीन का भी सैचुरेशन को मैं माइनस हंड्रेड कर लूँगा। एंड और भी जो हमारा यहाँ से चश्मा वगैरह का कलर है इसका मैं हल्का ह्यू जो है माइनस के साइड में रखूँगा एंड हल्का सैचुरेशन को इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद गाइस जस्ट आपको ऊपर से डन कर लेनी है। एंड डन करने के बाद गाइस आपको यहाँ से इफेक्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइस आपको क्लैरिटी को टेन के आसपास इंक्रीज़ करनी है। एंड डिटेल्स वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइस शार्पिंग को आपको फिफ्टी परसेंट ऐड करनी है एंड डिटेल्स को पूरा। एंड नॉइज़ डिटेक्शन को आपको थर्टी परसेंट इंक्रीज़ करनी है एंड डिटेल्स को पूरा। एंड कलर नॉइज़ डिटेक्शन को forty percent and details and smoothness को आपको यहाँ से पूरा इंक्रीज़ कर लेनी है। सो गाइज अभी आप सब देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर जो भी हमारा लाइटरूम में स्टेप था सभी यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। सो गाइज लास्ट स्टेप है हमारा यहाँ से फेस स्मूथ करने का। सो उसके लिए गाइज ये वाले पिक्चर को आपको ऑटोडेस्क स्केचबुक में शेयर करनी होगी। अगर आपके पास ऑटोडेस्क स्केचबुक एप्लीकेशन नहीं है तो आप सभी इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। सो जस्ट मैं यहाँ से शेयर वाले बटन पे क्लिक करूँगा एंड ये वाले पिक्चर को मैं ऑटोडेस्क स्केचबुक में शेयर कर लेता हूँ। एंड गाइज ऑटोडेस्क स्केचबुक में शेयर करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। सो सबसे पहले गाइज ऊपर में आपको बहुत सारा बटन दिख जाएगा। सो जस्ट आपको ऊपर से यहाँ से थर्ड वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है। वैसे गाइज मैंने Face Smooth पेज पे ऑलरेडी वीडियोस बना के रखा है। अगर आपको ऑटोडेस्क स्केचबुक थोड़ा भी यूज़ करने नहीं आता है तो आप वो वाला वीडियो देख के प्रोफेशनल तरीका से फेस स्मूथ करना सीख सकते हैं। तो उसके बाद गाइज यहाँ से बहुत सारा आपको ब्रशेज दिखेंगे। तो आपको स्क्रॉल करने के बाद आपको ये वाला ब्रश को सिलेक्ट करनी है। स्मच टूल वाले जो ब्रश है इसमें आपको सेकंड वाले ब्रश को सिलेक्ट करनी है एंड इसका आपको सेटिंग को ओपन कर लेनी है। तो साइज़ तो अपने मुताबिक आप कितना भी रख सकते हैं, बाकी आपको फ्लो को वन परसेंट एंड स्ट्रेंथ को आपको टू परसेंट रखनी है।
एंड उसके बाद यहाँ से आपको जस्ट कैंसिल करनी है एंड पिक्चर को जस्ट आपको दोनों उंगली से कुछ इस टाइप से जूम करनी है। एंड जूम करने के बाद गाइस जस्ट आपको इसको स्किन पे ये वाले ब्रश को आपको अप्लाई करनी है। एंड अभी आप सब देख सकते हो मैं जैसे यहाँ से अप्लाई कर रहा हूँ हमारा यहाँ से स्किन बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ से स्मूथ हो रहा है, बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से। सो कुछ इस टाइप से आपको यहाँ से स्किन पे आपको अप्लाई करनी है ये वाले ब्रश को। एंड गाइज आप सब फेस को स्मूथ करते टाइम एक दो बातों का ध्यान रखिएगा, जैसे कि आपको पिक्चर जितना ज़्यादा जूम हो सके उतना जूम करके आप सब स्मूथ कीजिएगा, ताकि गाइज़ वहाँ से जो स्मूथ करने में बहुत अच्छा तरीके से यहाँ से स्मूथ होता है। जितना आप ज़्यादा जूम कीजिएगा उतना डिटेल्स में आपका स्मूथ भी होगा। तो जस्ट आपको जहाँ छोटा बड़ा करना पड़े ब्रश का साइज़, तो आप सब छोटा बड़ा करके एंड कुछ इस टाइप से करके स्मूथ कर लीजिएगा। तो मैं भी कुछ इस टाइप से करके स्मूथ कर रहा हूँ। एंड स्मूथ करने के बाद गाइज़ आपको यहाँ से गर्दन वगैरह को भी स्मूथ करनी है। तो चलिए मैं थोड़ा सा साइज़ को इंक्रीज़ करूँगा एंड साइज़ को हल्का मैं डिस्क्रीज़ इंक्रीज़ करके एंड यहाँ से गर्दन को भी मैं स्मूथ कर लूँगा। सो आप सब अपने अनुसार यहाँ से स्मूथ कर लीजिएगा। एंड एक और एक दो बात और गाइज़, आपको ये वाले ब्रश को दाढ़ी वगैरह या मूछ वगैरह या आईब्रोज वगैरह पे अप्लाई नहीं करनी है, इसको केवल आपको स्किन पे अप्लाई करनी है। सो मैं कुछ इस टाइप से अप्लाई कर रहा हूँ एंड देख सकते हो एकदम मक्खन की तरह हमारा फेस यहाँ से स्मूथ हो रहा है। उसके बाद आप सब यहाँ से साइज़ को कम करके आप सब यहाँ से लिप्स का भी लिप्स को भी स्मूथ कर लीजिएगा। सो मैं कुछ इस टाइप से कर लेता हूँ। एंड जहाँ आपको कम साइज़ की ज़रूरत पड़े आप सब कम करते रहिएगा। एंड यहाँ से नोज़ वगैरह या जो भी छोटा छोटा पार्ट है उसको आपको जूम करके कुछ इस टाइप से स्मूथ कर लेनी है। तो चलिए मैं कुछ इस टाइप से स्मूथ कर लेता हूँ। एंड गाइज आपको मेरे चैनल पे और भी बहुत सारे एडिटिंग से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएगी, आप एक बार ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। एंड मैं कुछ इस टाइप से करके जो है स्मूथ कर लेता हूँ। यहाँ से थोड़ा सा पार्ट छूट गया है तो मैं इसको भी कुछ इस टाइप से करके स्मूथ कर लेता हूँ। सो आप सब थोड़ा ध्यान देके एंड थोड़ा टाइम दे के कीजिएगा, बस मैं आपको बताने के लिए कुछ इस टाइप से किया हूँ। एंड इतना कर लेने के बाद गई जैसे ही आप सब यहाँ से फेस वगैरह को स्मूथ कर लेते हैं, उसके बाद ये वाले पिक्चर को आपको गैलरी में सेव करनी है। सो गाइस गैलरी में सेव करने के लिए जस्ट आपको फर्स्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शंस दिखेगा, जस्ट आपको शेयर वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ से सेव टू डिवाइस वाले बटन पे आपको क्लिक कर लेनी है। उसके बाद गाइज आपका पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो चुका है। सो चलिए मैं यहाँ से गैलरी को ओपन करके दिखाता हूँ। सो ये रहा हमारा गाइज पिक्चर एंड यहाँ से देख सकते हो एकदम मक्खन की तरह हमारा फेस स्मूथ हो चुका है। सो कुछ इस टाइप से करके गाइज आप सब कुछ इस टाइप के नॉर्मल पिक्चर को कुछ इस टाइप में एडिट कर सकते हैं। एंड आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।